नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके बारे आपको जो है एक नई इन्फॉर्मेशन के बारे में जानकारी दूंगा। आप लोगों को पता होगा कि supreme court की जो प्रोसीडिंग्स होती है वो अब ऑफिशियली आप सुप्रीम यूट्यूब के ऊपर भी देख सकते हो। ऑफिशियली मैं बात कर रहा हूँ, अदर चैनल्स जो है बहुत सारे जो आ, कटिंग लगा के अपनी वीडियोस को, कोर्ट प्रोसीडिंग्स की वीडियोस को कॉपी करके अपने चैनल पर जो अपलोड करते हैं, मैं आपको क्लियर तौर पर क्लियर तौर पर बहुत स्ट्रिक्ट तरीके से मैं बता रहा हूं, यहां पे जो है आपके ऊपर बहुत बड़ी कार्रवाई हो सकती है, आपका चैनल तक सस्पेंड करा जा सकता है यूट्यूब के द्वारा। और आ, जो गुजरात हाईकोर्ट है वो इस पर्टिकुलर प्रक्रिया के अंदर बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट अलर्ट के ऊपर आ चुका है। और गुजरात हाईकोर्ट की जो वीडियोस हैं ऑफिशियली जो डलती हैं प्रोसीडिंग्स की, वो रजिस्ट्रार के पास पूरी प्रॉपर अथॉरिटी है, आप वहां से डाउनलोड करके अगर आप अपने चैनल्स के ऊपर अपलोड कर रहे हैं तो प्लीज इसके ऊपर आप थोड़ा सा रोक लगाइए, वरना आपका चैनल बिल्कुल सस्पेंड हो जाएगा, याद रखिएगा। यहाँ पे गुजरात हाईकोर्ट जो है अब स्ट्राइक्स भेजना चालू कर चुका है, तो please be aware for it. तो यहाँ पे जो अभी वकील के द्वारा पिटीशन फाइल करी गई है, जिसमें पिटीशन के अंदर यहाँ पे बोला गया है कि जज साहब जो लाइव प्रोसीडिंग्स हमारी supreme court की दिखाई जाती हैं और यूट्यूब के ऑफिशियल supreme court के YouTube Channel के ऊपर, ये भाई गलत है। यहाँ पे जो है आप कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को मोनेटाइज कर रहे हो, आप कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को कमर्शियलाइज कर रहे हो कि भाई आप अगर कोर्ट की प्रोसीडिंग्स देखना चाहते हो तो आ, देखने के ऊपर supreme court पैसा कमा रहा है या supreme court पैसा कमाए या ऐसा कोई भी तरह का मोनेटाइजेशन हो, किसी भी तरह का एड चले, ये बिल्कुल गलत होगा। यहां पे हम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को मोनेटाइज कर रहे हैं, it's very bad. तो यहां पे supreme court के जो जज साहब थे ऑब्वियसली जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जी और जस्टिस पी एस नरसिम्हा जी, इनके द्वारा जो है ऑफिशियली बोला गया है कि भाई दूसरों पे ना पत्थर फेंकना तो बहुत आसान है, एक्चुअली जब आप ग्राउंड लेवल पे आके पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर देखोगे, जब आपको पता लगेगा कि पत्थर फेंकना कितना आसान है और एक्चुअली इस पूरे के पूरे नए हमने जो इंफ्रास्ट्रक्चर जनरेट कर रहे हैं उसको संभालना और उसको मेंटेन करना और उसको अपग्रेड करने में कितना ज्यादा अंतर है। तो यहां पे पिटीशन के अंदर जो वकील साहब थे उन्होंने यही बोला कि जज साहब यहां पे जो प्रोसीडिंग्स को कमर्शियलाइज पॉइंट ऑफ व्यू से, मोनेटाइज पॉइंट ऑफ व्यू से जो करा जाता है ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। इसके अंदर यहाँ पे जो है और एक केस का भी नाम लिया था, मैं ऑफिशियली ऐसे बता नहीं रहा आपको, मैं जजमेंट की कॉपी दे दूंगा, आप वहां पे देखिएगा कि यहाँ पे कौन से केस के बारे में मेन मुद्दा बोला गया है कि जैसा एक्स नाम का एक केस है, इस केस को आप प्लीज जो है यूट्यूब के ऊपर अपना ऑफिशियली लाइव स्ट्रीमिंग जब होती है इसको मोनेटाइज मत करिए, क्योंकि यहाँ पे जो रियल रियल फैक्ट्स होते हैं वो ऑफिशियली आम जनता के आगे आएंगे तो एक गलत इमेज जाती है, क्योंकि एक्चुअली अभी वर्डिक्ट आया नहीं है प्रॉपर कोर्ट का, इसी वजह से। तो यहां पे यह आ भी चुका है ऑब्वियसली, ठीक है। तो अब इस केस के अंदर यहां पे supreme court के जो हमारे जज साहब थे डी वाई चंद्रचूड़ जी और नरसिम्हा जी, इनके द्वारा बोला गया कि भाई देखो भाई, हम तो अपना एक तरीके से जो आप कह रहे हो लाइव स्ट्रीमिंग जो है कमर्शलाइज करना या मोनेटाइज करना ये नहीं होना चाहिए। ऑब्वियसली यार ये नहीं होना चाहिए, क्लियर बात है, यह बात हम बहुत अच्छे से जानते हैं। बट अभी हमारे पास थर्ड पार्टी का इस्तेमाल करने के अलावा लाइव स्ट्रीमिंग दिखाने का और कोई जरिया है ही नहीं। इससे बेहतर है भाई हम अभी अपना इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार रहे हैं, हमने जो है रजिस्ट्रार को भी ये बोल दिया है, रजिस्ट्री और ऑफिशियली हमने सेंट्रल गवर्नमेंट या अदर प्लेटफॉर्म अदर रिसोर्सेज से भी हमने हेल्प मांगी है, और हम जो है धीरे धीरे अपने ही एक अपना लाइव स्ट्रीमिंग का पोर्टल जारी करेंगे, जहां पर हमारी ऑफिशियली वहीं पर केवल लाइव स्ट्रीमिंग लगेगी, जहां पे लिटिगेंट्स के पास में अधिकार होगा लाइव स्ट्रीमिंग वो देखने का, और जो हमारे कोर्ट के पार्टीज हैं उनके पास अधिकार होगा इस पर्टिकुलर प्रोसीडिंग्स को देखने का। तो हम अभी अभी करंटली हमारे को अगर एक कदम बढ़ाना है तो इसीलिए हमने ऑफिशियली जो अपनी यूट्यूब या अदर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर हम जो है यहाँ पे अपनी लाइव स्ट्रीमिंग का पोर्टल चालू करा हुआ है। बट धीरे धीरे हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी इंप्रूव हो रहा है, टाइम टू टाइम हम जो है अपने ही एक पर्टिकुलर लाइव स्ट्रीम का पोर्टल चालू करेंगे, जिसमें without any use of third party application, ठीक है, आ, हम अपना एक टेक्निकल और इंफ्रास्ट्रक्चर रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके हम एक पोर्टल जारी करेंगे। और यहाँ पे supreme court के जज साहब जो थे उन्होंने बोला था कि भाई आप बता दो, आ, वकील साहब आप बता दो कि can you tell us what the procedure of, can you tell us what is the procedure we have to follow for live streaming our the Supreme Court proceedings. तो यहाँ पे लॉयर ने अपना जवाब दिया कि according to me a special agreement can be reach with the YouTube platform to protect the copyright over the court's live streaming proceedings as stated in an apex court ruling in 2018, जो कि बिल्कुल सही बात है। लॉयर साहब ने बोला कि भाई जज साहब यहाँ पे जो है एक प्रॉपर एक स्पेशल एग्रीमेंट जो है यूट्यूब के साथ में supreme court को या अदर कोर्ट्स को जो है जो अपनी लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं अपनी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स की, वो करना पड़ेगा, जिसकी वजह से भाई कोई अनदर व्यक्ति, कोई अन्य व्यक्ति, अगर कोई भी अन्य व्यक्ति कोर्ट की वीडियो को पिक करके अपने चैनल पे अपलोड करता है, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपलोड करता है, तो वो कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट के तौर पे बिल्कुल स्ट्रिक्ट तौर पे यहाँ पे ऑर्डर लिया जाना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है कि बहुत सारे लोग अपने अपने चैनल खोल के बैठ रहे हैं और लाइव स्ट्रीमिंग यहाँ पे कोर्ट की चला रहे हैं और अपनी मर्जी से कोई भी कट लगाया जा रहा है, अपनी मर्जी से किसी भी बात को उड़ा के एड ऑन करके यहाँ पे फिक्स करा जा रहा है, जो कि बहुत ज्यादा गलत है। तो यहाँ पे एक लीगल सिस्टम को बहुत ज्यादा गलत सेंस में लेके जाया जा रहा है, तो हमारे को इसके ऊपर रोक लगानी चाहिए। कमर्शलाइज करना कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को रोक लगानी चाहिए, मोनेटाइज करना कॉपी ये कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को रोक लगानी चाहिए। तो इसी वजह से यहाँ पे कोर्ट ने बोला क्लियर तौर पे भाई हम जो है यूट्यूब एज अ प्लेटफॉर्म के तौर पे लाइव स्ट्रीमिंग अभी इस्तेमाल कर रहे हैं, बट धीरे धीरे हम जो है अपना पर्टिकुलर एक लाइव स्ट्रीमिंग का पोर्टल चालू करेंगे जिसमें सारी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हमारी वहीं पे चला करेंगी। तो मैंने इसलिए आपको अभी वीडियो के स्टार्टिंग में एक क्लियर तौर पे ऑफिशियली मैं आपको स्ट्रिक्ट तौर पे वार्निंग दी जा रही है। यहाँ पे कोर्ट्स जो हैं अपना बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट पे आ चुके हैं, स्ट्रिक्ट एक्शन ले रहे हैं। तो प्लीज़ अगर आप अपना वीडियोस अपलोड करते हो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स की तो प्लीज़ थोड़ा सा इस पर आप रोक लगाइए, वरना आपको थोड़े से कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने को मिलेंगे। तो याद रखिएगा, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। एक नई बात आपको पता लगी कि हमारे supreme court की प्रोसीडिंग्स के लिए एक नया पोर्टल आने वाला है, तो आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।